Hello friends, welcome back to my new video. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ न्यू टाटा 1923 क्यूमिन्स इंजन के साथ, जो कि आपकी cowl में रहने वाली है चैसी। आज मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि इसका एक शोरूम प्राइस आपका क्या रहेगा और इसकी माइलेज आपको कितने की मिलेगी और इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे, उसके बारे में आज हम पूरी डिस्कस करेंगे और इसके एक शोरूम प्राइस और ऑन रोड प्राइस की हम बात करेंगे। सबसे पहले हम इसका फ्रंट का व्यू चेक करेंगे, आपको फ्रंट में क्या-क्या देखने को मिल जाता है। फ्रंट में यहाँ पे आपको प्यारा सा टाटा का लोगो देखने को मिल जाएगा। उसके ठीक ऊपर आपको टाटा की बैजिंग मिलती है जो कि ब्लैक कलर में रहने वाली है। और ऊपर की तरफ आपको दो हैंडल देखने को मिलेंगे, उसके ठीक ऊपर आपको रिफ्लेक्टर बार मिल जाती है जो कि आपकी वाइट कलर में रहने वाली है। और नीचे की तरफ आपको दो पाइप्स दिखेंगे, ये फ्रंट में, ये आपकी स्टेयरिंग पंप की रहने वाली हैं। उसके नीचे आपको बम्पर मिलेंगे दो, दोनों के दोनों बम्पर आपके लोहे के रहने वाले हैं, अपर वाला और डाउन वाला। और यहाँ पे आपको सिंपल से हेडलाइट दिए जाएंगे विद पार्किंग के साथ। ऊपर की तरफ ये प्लास्टिक की बार मिलती है उसके। और यहाँ पे आप स्पेयर हेडलाइट लगवा सकते हो, उसके लिए भी थोड़ी सी जगह दी गई। और यहाँ पे आपको गाड़ी को टो करने के लिए हुक दी गई है। और बात करेंगे इसके साइड इंडिकेटर, साइड इंडिकेटर के, वो आपको बिल्कुल सिंपल से साइड इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। और बात करेंगे अब कंडक्टर साइड की, तो यहाँ पे आपको दो फुटरेस्ट देखने को मिलेंगे सबसे पहले। और ठीक इसके अंदर आपको यहाँ पे GVW और यहाँ पे आपको चैसी नंबर देखने को मिल जाएगा, TN GCW भी आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपका एयर फिल्टर दिया गया है फ्रंट टायर के आगे, ये आपका एयर फिल्टर रहने वाला है। इसको प्लास्टिक का कर दिया गया, पहले ये आपका लोहे का आता बट इसमें आपको प्लास्टिक का कर दिया गया है। सबसे ये आप बात आपके लिए काफ़ी थोड़ी नुकसानदायक हो सकती है। अगर आपका काफ़ी कहीं भी टायर ब्लास्ट वगैरह होता है तो आपका सीधा अफेक्ट आपके एयर फिल्टर असेंबली में जाएगा और आपका कुछ ना कुछ नुकसान होगा। बट इसके लिए आपको यहाँ पे कवर देना पड़ेगा, पूरा का पूरा आपको कवर देना पड़ेगा टायर से बचा करने के लिए। और यहाँ पे आपको जो एयर ब्रेक मिलेंगी वो आपको फुल्ली एयर ब्रेक मिलेगी। और यहाँ पे आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन सिस्टम मिलेगा। और यहाँ पे आपका ये रहा स्टेयरिंग व्हील का कुप्पा, उसके ठीक नीचे आपको यहाँ पे फिल्टर मिल जाता है। ये आपका अम्ब्रेला इंजन के साथ आएगा, छः सिलेंडर के साथ विद यहाँ पे आपका फीड पंप मिल जाएगा। और 12 वोल्टेज की दो बैटरी मिलती है आपको, एक साइड की 12-12 वोल्टेज की मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको कटआउट स्विच मेन देखने को मिलता है। और ठीक नीचे उसके आपको एयर टैंक बड़ा सा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो आपका बड़ा सा एयर टैंक है, इस सबसे पहले जो आपकी BS6 गाड़ी आती है उसमें आपको बारीक से पतले पतले 6-7 I think air tank दिए जाते हैं पीछे की तरफ यहाँ पे। बट इसमें आपको एक ही एयर टैंक मिलेगा जिसकी कैपेसिटी आपकी काफ़ी बड़ी रहने वाली है। और यहाँ पे आपका मिल जाएगा S C R system, D P F बोलते हैं जिसको, साइलेंसर भी कुछ लोग बोलते हैं। उसके ऊपर ये आपका इंजेक्टर रहने वाला है जो कि आपका यूरिया स्प्रे करेगा इसमें। और यहाँ पे आपका ये पचहत्तर नंबर गियर बॉक्स मिल जाएगा आपको। यहाँ पे आपका स्पेयर व्हील रहेगा। और यहाँ पे जो आपके एवीएस के मॉड्यूल्स देखने को मिल जाते हैं, तीन एयर मॉड्यूल आपको मिलेंगे जो कि आपके एयर के साथ ही होते हैं। और बात करेंगे अब इसके रियर की, आपको रियर में फुल्ली एलईडी बैकलाइट्स देखने को मिलेंगी। जो आपकी बैकलाइट है वो फुल्ली एलईडी रहेगी। और यहाँ पे आपको पांच वॉइस आर पार सेंसर देखने को मिलते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच आपको यहाँ पे वॉइस आर पार सेंसर देखने को मिलेंगे। और यहाँ से आप इसका व्यू चेक कर सकते हैं। इस ये आपको कितने बॉडी लेंथ के साथ प्रोवाइड की जाएगी उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे कि इसकी कितनी कितनी लेंथ आपको रहने वाली है। और यहाँ पे आपका जीपीएस रहेगा। अब बात करेंगे इसके थोड़ा इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे। इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल देखने को मिल जाएगा, क्रूज़ कंट्रोल वगैरह। यहाँ पे आपका हैंड ब्रेक रहेगा। और यहाँ पे आपका जो फ्यूल टैंक है वो आपका प्लास्टिक का रहने वाला है। इसकी कैपेसिटी के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे आपका जो यूरिया टैंक है इसकी 65 लीटर की कैपेसिटी रहने वाली है। यहाँ पे आपको मार्किंग दी गई है, no water no diesel only DEF, diesel exhaust fluid के बारे में आपको बताया गया है। और यहाँ पे आपका छोटा सा फिल्टर होगा जो कि आपका यूरिया का रहने वाला है। और ये आपकी यूरिया गेज है। और ये आपकी प्रेशर लाइन की पाइप्स हैं जो कि एयर ब्रेक की हैं। और यहाँ पे आपको जो इसके नीचे आपको यहाँ पे स्टीयरिंग बॉक्स मिल जाएगा, इसके साथ कनेक्ट होता है स्टीयरिंग पंप का। और यहाँ से आप conduct driver side view check कर सकते हो। सिंपल से आपको यहाँ पे भी हेडलाइट देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप चार स्क्रू खोल के अपना एक एक्स्ट्रा लगवा सकते हो। यहाँ से आप फ्रंट का इसका व्यू चेक करेंगे। इसके साथ ही हमारी पैंतीस तेईस भी खड़ी है। इसके बारे में अगर आपको जानना हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपको पूरी जानकारी इसके बारे में भी प्रोवाइड करवाऊंगा। अब बात करेंगे इसके एक्स शोरूम प्राइस की और इसकी माइलेज के बारे में कि ये गाड़ी आपको कितने की माइलेज प्रोवाइड करेगी और इसमें आपको और एडवांस क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे, हम उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इसके एक्स शोरूम प्राइस की।
इसमें आपको 5635 सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा छः सिलेंडर के साथ। और ये गाड़ी आपको माइलेज देगी, वो आपको 4.5 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज प्रोवाइड करती थी। और इसमें जो आपका फ्यूल टैंक रहने वाला है वो आपका 300 लीटर का फ्यूल टैंक आपका रहेगा और पैंसठ लीटर की आपकी यूरिया टैंक की रहने वाली है। मेन चीज़ आपकी आती है Payload और GVW इसका क्या रहने वाला है। इसका ग्रोस व्हीकल वेट आपका रहेगा 18,500 केजी, इसका ग्रोस व्हीकल वेट आपका रहेगा। और मेन चीज़ आती है ये गाड़ी आपकी कितना टन आपकी गाड़ी ये पास करती है। आप कमेंट करके ज़रूर बताना ये गाड़ी कितना पास करेगी। मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो Payload है वो 12 टन ये गाड़ी आपकी पास करेगी। और इसमें क्यूमिन्स का 5.6 लीटर का इंजन आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि पावर जनरेट करेगा तीन दो सौ तीस।
हॉर्स पावर की ये गाड़ी आपकी। और इसमें जो आपकी टॉर्क रहने वाली है 850 एन की टॉर्क रहेगी। इसमें आपको जो बॉडी लेंथ मिलेगा मिनिमम आपको 18 फीट मिलेगा, उसके बाद आपको 20 फीट, उसके बाद आपका 24 फीट, मैक्सिमम आपका 32 फीट आपका इसमें रहने वाला है। 18, 20 और 24 और 32, ये आपको चार ऑप्शन बॉडी लेंथ के देखने को मिल जाएंगे। बात करेंगे वेरिएंट की तो इसमें आपको कॉल विद चेसी आपको देखने को मिल जाती है। और बात करेंगे इसके मेन चीज़ की जो कि सबके माइंड में आ रही है, इसका जो कि प्राइस है, एक्स शोरूम प्राइस क्या हो सकता है। इसका एक्स शोरूम प्राइस आपका पच्चीस पॉइंट अस्सी लाख से लेके सत्ताईस लाख पाँच हज़ार तक इसका जो कि आपका एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है। और बात करेंगे इसके डाउन पेमेंट की तो इसमें आपको जो डाउन पेमेंट करने पड़ेगी वो तीन लाख आठ आपकी मिनिमम डाउन पेमेंट रहने वाली है। जो आपकी ईएमआई मंथली बनेगी वो एक लाख आपकी ईएमआई बन जाती है। फिर से मैं आपको इसके इंजन के बारे में और ग्रोस व्हीकल वेट के बारे में फिर से बता देता हूँ। इसका ग्रोस व्हीकल वेट आपका अठारह हज़ार पाँच सौ के जी रहेगा और जो कि इंजन है आपको क्यूमिन्स का इसमें अमरेला इंजन मिल जाता है, 5.6 लीटर का इंजन आपको मिलेगा और जो कि पावर जनरेट करेगा आपकी 230 हॉर्स पावर की। और ये गाड़ी आपकी माइलेज आपको प्रोवाइड करती है 4.5 किलोमीटर पर लीटर की आपकी ये सिटी में प्रोवाइड करती है। और जो वेरिएंट आपको मिलेगा इसमें आपको काउल विद चेसी मिलेगी। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि इसमें आपको फीचर्स क्रूज़ कंट्रोल आपको मेन फीचर आपको मिल जाता है और फुल्ली पावर स्टीयरिंग मिल जाता है। और जो आपका स्टीयरिंग व्हील है वो फुल्ली एडजस्टेबल है और जो कि आपकी ड्राइवर सीट है वो भी आपको फोर वे पे एडजस्टेबल होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। अगर आपको और कोई गाड़ी के बारे में जानना हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना।